नमस्कार, Dr. Vishnu Prasad Sharma, व्याख्याता, Parishkar college of global excellence, Mansarovar, Jaipur. आज हम वैदिक धर्म पर चर्चा करने जा रहे हैं। मित्रों, वैदिक धर्म की चर्चा करने से पहले मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि जो है आज आप वैश्विक परिदृश्य में देखते हैं तो धर्म को लेकर के अनेक प्रकार की जो विसंगतियां हैं वो देखने को मिल रही हैं। आज जो हिंस, हिंसा बढ़ रही है उसके मूल में क्या है ये हमें जानना चाहिए। अगर हमें हिंसा को त्यागना है तो इसके लिए धर्म की शरण में जाना ही होगा। लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने धर्म को बहुत संकीर्णता के दायरे से देखा है। उस संकीर्णता के दायरे को हमें खत्म करना होगा। इसीलिए हमें वैदिक धर्म को समझना आवश्यक है। वैदिक धर्म जिसको जानने के लिए जो स्रोत हैं वो वैदिक साहित्य है। वैदिक साहित्य में संहिता है, चारों वेद हैं, ऋग्वेद है, यजुर्वेद है, सामवेद है, अथर्ववेद है, ब्राह्मण ग्रंथ हैं, आरण्यक हैं, उपनिषद हैं। ये तमाम जो है साहित्य हैं वो वैदिक धर्म को जानते हैं। हम धर्म के बारे में विचार करें कि आखिर में धर्म होता क्या है, तो धर्म धातु से बना है जिसका अर्थ होता है धारण करना, अर्थात निरुक्त में इसका अर्थ नियम भी बतलाया गया है। जिस नियम ने लोक को धारण कर रखा है वही धर्म है। दूसरे अर्थ में हम कह सकते हैं कि धर्म का अर्थ कर्तव्य बोध होता है। जैसे मैं शिक्षक हूँ तो मेरा शिक्षक धर्म है, आप विद्यार्थी हैं, आपका विद्यार्थी धर्म है। जब आप एक परिवार में रहते हैं, अगर पिता के रूप में है तो आपका पितृधर्म है, अगर माता के रूप में है तो आपका मातृधर्म है। इसी तरह से राजधर्म है, कुल धर्म है, अनेक जो है धर्म की स्वरूप हमें देखने को मिलते हैं। फिर इसमें विवाद किस बात का? साधन, अर्थ, काम, मोक्ष। सामान्यतः भारतीय संस्कृति में जो है पुरुषार्थों की अवधारणा है, अर्थात मानव जीवन को सुव्यवस्थित करने के लिए हमें जो है धर्मानुसार आचरण करना चाहिए। मनुस्मृति कहती है अहिंसा है, सत्य है, अस्तेय है, शौच है, अर्थात शरीर और मन की पवित्रता, इंद्रियों का संयम, ये चारों वर्णों के लिए आवश्यक है। ये आपका धर्म है, अर्थात आप कैसा आचरण करें। अर्थात दूसरे अर्थ में हम ये कह सकते हैं कि धर्म का आशय एक आचरण संहिता से है।
मनु, हालांकि मनु को लेकर के काफ़ी विवाद है, लोग मनु को स्वीकार नहीं करते हैं, ये दूसरा पक्ष है। लेकिन हमें मनु को समझना चाहिए और मनु ने धर्म के दस लक्षण बतलाए हैं। उन दस लक्षणों में आप देखते हैं सत्य है, संयम है, क्षमा है, धैर्य है, सोच है, इंद्रिय है, निग्रह है। ये तमाम जो हमारे शाश्वत मूल्य हैं, इन शाश्वत मूल्यों का अगर हम जीवन में आचरण करें तो क्या समाज में जो अराजकता की स्थिति है वो रह पाएगी? नहीं। इसी दृष्टि से हमें मनु के बतलाए मार्ग का अनुसरण करना चाहिए जो वैदिक धर्म में देखने को मिलता है। मित्रों, धर्म मनुष्य का स्वाभाविक गुण है। हालांकि पाश्चात्य विचारक कहते हैं कि धर्म आचरण की वह संहिता है जिसके माध्यम से व्यक्ति समाज के सदस्यों के रूप में और एक व्यक्ति के रूप में नियंत्रित होता हुआ क्रमशः विकसित होता है और चरम उद्देश्य की प्राप्ति करता है। ये तो बिल्कुल सच है। अब हम धर्म का क्यों अध्ययन करें, तो इसका जो महत्व है वो इस रूप में है कि ये हमारे ऊपर नियंत्रण रखता है, हम क्या करें क्या नहीं करें, हमारा उत्थान करता है। भौतिक और आध्यात्मिक दो तरह से उत्थान होता है, वो धर्म के द्वारा ही संभव है। भारतीय संस्कृति के अनुसार मनुष्य के जीवन का उद्देश्य मोक्ष की प्राप्ति है। अब मोक्ष की प्राप्ति उसे कैसे हो? अब मोक्ष की प्राप्ति इन द सेंस जन्म मृत्यु के चक्र से छुटकारा प्राप्त होना। तो हम धर्मानुसार आचरण करते रहेंगे तो निश्चित रूप से हमें जन्म मृत्यु के चक्र से छुटकारा प्राप्त हो सकता है। हमें अपने कर्तव्यों का भान होता है, ये इसका महत्व है इस रूप में। जो वैदिक धर्म है उस वैदिक धर्म के जो प्रेरक तत्व हैं वो प्रकृति मानी गई है। अर्थात वो काल था जब मनुष्य है, मनुष्य बहुत भयभीत था प्रकृति से, प्रकृति के उस जो है आक्रांत रूप से, अर्थात कभी बादलों की गड़गड़ाहट, कभी बिजली का कड़कना, कभी पृथ्वी का फटना, तो वो भयभीत था। और आप जैसा देखते हैं एक वेदों में जैसा श्लोक आया है, ओम ध्यौ शांति ही पृथ्वी शांति ही आपा शांति ही वनस्पति शांति ही सर्वम शांति। ये जो अवधारणा है वो इस रूप में है कि निश्चित रूप से अशांति है और वो वैदिक जो मनीषी हैं वो शांति की बात कर रहे हैं। और ये सार्वभौमिक सत्य है कि सृष्टि और जो सृष्टा है वो एक ही है। अर्थात हमारे वैदिक धर्म के अनुसार मानते हैं कि ब्रह्मा जी सृष्टि के मूल में हैं, लेकिन ऋग्वेद का नासदीय सूक्त कहता है कि एकम सद विप्रा बहुधा वदंती, अर्थात सत्य एक है और विद्वान उसकी अनेक व्याख्या करते हैं।
प्रकृति है और मनुष्य शरीर है वो पांच महाभूतों से बना है। पृथ्वी है, जल है, वायु है, अग्नि है, आकाश है। ये पंच महाभूत प्रकृति में भी हैं और मनुष्य शरीर का जो निर्माण हुआ है उसके मूल में भी यही है। इसलिए तुलसीदास जी कहते हैं कि क्षितिजल पावक गगन समीरा, पंच रचित यह अधम समीरा। आ, हमें दोनों में साम्य रखना चाहिए। वैदिक धर्म की मूल जो विशेषताएं हैं तो उनमें पहली है नैतिकता व सत्य पर आधारित, प्रकृति की प्रधानता, बहुदेववाद का आरंभ, ऋत की अवधारणा। इसमें मैं बात करूंगा ऋत की अवधारणा, अर्थात ऋत से आप क्या समझते हैं। ऋत का यहाँ जो आशय है वो एक नैतिक व्यवस्था से है, अर्थात विश्व की जो एक व्यवस्था है जिसमें पृथ्वी है वो अपनी धुरी पर अपने आप घूमती रहती है, सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करती है, जबकि हम इसकी देखरेख नहीं करते हैं। ये ऋत की अवधारणा है। ऋत का जो देवता है वो वरुण को माना गया है और वेदों में इसे ऋतस्य गोपा कहते हैं। बहुदेववाद अर्थात एक से अनेक देवताओं की उपासना करना, बहुदेववाद। धर्म के चार पुरुषार्थ बतलाए गए हैं। इसमें यज्ञ और अनुष्ठानों की प्रधानता है, लेकिन यज्ञ जो है सरल रूप में किए जाते हैं, किसी प्रकार की बलि नहीं दी जाती है। जो वैदिक धर्म है उसके अनुसार जो जीवन है उसमें जो है सुख और आनंद की प्राप्ति के लिए यज्ञ का आयोजन किया जाता है। ऋग्वैदिक कालीन या वैदिक कालीन जो देवता हैं उनको तीन भागों में विभाजित किया गया है, आकाशवासी, अंतरिक्षवासी और पृथ्वीवासी। ऋग्वेद में तैंतीस देवताओं का उल्लेख मिलता है। आकाशवासी देवताएं धौष है, वरुण है, सूर्य है, मित्र है, सविता, अदिति, उषा आदि। अंतरिक्ष में जो देवता निवास करते हैं मरुत है, रुद्र है, पर्जन्य है, इंद्र है। पृथ्वी पर सोम है, पृथ्वी है, बृहस्पति है, अग्नि है आदि अनेक देवता हैं। उस समय के जो मनीषी हैं उन्होंने देवताओं का मानवीयकरण कर दिया, अर्थात जो मानवीय गुण होते हैं, रंग रूप, कद काठी, आकार आकृति, ये सब उन्होंने प्रा, प्राकृतिक शक्तियों में देखना प्रारंभ कर दिया। इसके अलावा जो प्राकृतिक शक्तियां हैं उसमें देवीय तत्वों का निरूपण कर दिया, अर्थात मानव जो होता है उसकी मृत्यु होती है और देवता जो होता है वो अजर अमर होता है। तो जो प्राकृतिक शक्तियां हैं वो उनको देवीयत्व स्थापित करके अजर अमर माना गया था। कहीं ना कहीं ये जो धर्म है वो प्राकृतिक शक्तियों के महत्व की ओर इशारा करता है। वैदिक धर्म के स्रोतों की हम पहले चर्चा कर चुके हैं। अब ऋग्वेद है, ऋग्वेद का जो समय है वो पंद्रह सौ एक हज़ार ईसा पूर्व माना जाता है। इसमें दस मंडल हैं, एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं। इसमें एक से सात जो मंडल हैं इसमें विश्वामित्र, अत्रि, भरद्वाज, वशिष्ठ आदि जो इसके मंत्र दृष्टा ऋषि रहे हैं। और आठवां जो मंडल है इसमें कण्व और उष्ण हैं। ऋग्वेदों के ये अंग हैं जिनकी मैं शुरुआत में बात कर चुका हूँ कि संहिता, ब्राह्मण, उपनिषद। ब्राह्मण जो है वो वेदों की गद्य में की गई व्याख्या है। आरण्यक वह साहित्य जो जंगलों में पढ़ा जाता है, आरण्य अर्थात जंगल। उपनिषद का अर्थ है गुरु के समीप बैठकर अध्ययन करना। वैदिक साहित्य का अंतिम भाग होने के कारण इसे वेदांत भी कहते हैं। ये अनेक जो है स्रोत हैं जिससे हम वैदिक धर्म के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसका जो महत्व है धार्मिक दृष्टि से तो है ही, दार्शनिक, सामाजिक और ऐतिहासिक दृष्टि से है। निष्कर्ष के रूप में मैं ये कहना चाहूँगा, जो वैदिक धर्म है उसमें किसी प्रकार की मूर्ति पूजा नहीं है, किसी प्रकार के मंदिर का उल्लेख नहीं है। हालांकि इस पर आरोप प्रत्यारोप किए जाते हैं कि यज्ञ में कर्मकांड बढ़ जाता है, ये सब उत्तर वैदिक काल में होता है। प्रारंभिक वैदिक काल में जो है इसका जो रूप है वो बहुत ही वैज्ञानिकता लिए हुए है। अब अगर हम ये कहें कि उत्तर वैदिक काल में कर्मकांड में जटिलता आ गई, पुरोहितवाद हो गया, तो इसके आधार पर हमें इसको खारिज नहीं करना चाहिए। दूसरा इसका जो पक्ष है वो ये है कि वो प्रकृति उपासक हैं और तार्किक उनका दृष्टिकोण है। आज भी हम जैसा देख रहे हैं, आज जो हमारा वैश्विक परिदृश्य है उसमें हम अनेक समस्याओं से जूझ रहे हैं, जिसमें खास करके पर्यावरण की जो समस्या है। क्यों? क्योंकि हमारा जो खान पान है, जो जीवन शैली है, वो इस प्रकार की हो गई है कि जो प्राकृतिक शक्तियां हैं उनको नष्ट कर रही है। वहीं वैदिक काल की जो जीवन पद्धति थी मनुष्यों की, वो बहुत जो है व्यवस्थित और संयमित थी, जिसके कारण न केवल वो अपना अपितु प्रकृति का भी ध्यान रखते थे। मैं समझता हूँ इसी दृष्टि, इसी बात को ध्यान में रखते हुए वैदिक मनीषियों ने एक आचरण संहिता बनाई। उसी आचरण संहिता को हम जो है वैदिक धर्म के रूप में मानते हैं। धन्यवाद।